हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ जो मैं बुक्स पढ़ता हूँ Indian Constitution के लिए, यानी कि जो बुक्स मैं पढ़ता हूँ पॉलिटी को कवर करने के लिए, वो सारे बुक्स को आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे ये बहुत अच्छा लगता है ये किताब पढ़ के, क्योंकि इससे क्या होता है, जितने भी कॉन्सेप्ट हैं ना Indian Constitution में या फिर Indian Polity में पकड़ लीजिए आप, तो वो सारे कॉन्सेप्ट एकदम से क्लियर हो जाते हैं। ये बेसिक एकदम बेसिक से है, आपको इसी बुक्स में बेसिक भी समझ में आ जाएगा एंड एडवांस लेवल में भी आप इस बुक से बहुत ही डेप्थ के साथ विथ इंपॉर्टेंट केस लॉ, जितने भी अमेंडमेंट्स होते हैं सारे इन बुक्स में आपको मिल जाएंगे। तो चलिए जो फर्स्ट बुक मैं बताना चाहता हूँ इसमें, अगर आप एकदम बेसिक के लिए पढ़ना चाहते हैं, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से तैयारी करना चाहते हैं, तो ये आपके लिए बहुत बेस्ट बुक रहने वाला है। यह है Indian Polity बाय लक्ष्मीकांत, ये तो बहुत फेमस बुक है। इसमें आपको एकदम बेसिक लेवल का जितना भी कॉन्सेप्ट है ना Indian Polity को लेके, वो सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे इसमें। अगर आप इस बुक को बार बार पढ़ लेंगे तो मैं ये मानता हूँ आप हर एक एग्ज़ाम में आने वाले क्वेश्चंस को अटेम्प्ट ईजिली कर पाएंगे। मैं ये बुक बहुत पढ़ता हूँ, मुझे ये बुक बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। तो चलिए नेक्स्ट बुक के बात करते हैं, जो नेक्स्ट इससे थोड़ा सा एडवांस लेवल जिसमें आपको सुप्रीम कोर्ट का केसेस, बहुत सारे केस मिलते हैं, वो जो बुक है वो है डॉक्टर जे एन पांडे का बुक Constitutional Law, ठीक है। तो ये बुक जो है ये भी मुझे बहुत पसंद आता है बुक। इसमें थोड़ा सा क्या है, सुप्रीम कोर्ट का केस, हाई कोर्ट का केस, अमेंडमेंट्स, ये बहुत ही इंक्लूड रहते हैं। और इसमें क्या है, आपको आर्टिकल वाइज मिलता है, आर्टिकल 1 2 3 इस तरह से क्रोनोलॉजिकल मैनर में दिया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बुक मैं बहुत फॉलो करता हूँ। एलएलबी में भी मैंने इस बुक को बहुत ही बार पढ़ा था, तो ये मुझे बहुत अच्छा लगा। आफ्टर ऑल इस बुक को पढ़ के मैंने बहुत अच्छा एग्ज़ाम में भी स्कोर किया था। तो इसके बाद इसके साथ साथ ये एक आप हमेशा एक याद रखें कि आपको इसके साथ साथ एक बैर एक्ट ले लेना है। ये जो बैर एक्ट आता है, the Constitutional Law of India, the Constitution of India, ये बहुत इंपॉर्टेंट बैर एक्ट है। इसमें, इसमें आप जो एक्चुअल जो बैर एक्ट का जो लैंग्वेज है ना, वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसमें क्या ये जो लैंग्वेज है, ये अगर आप अपने, आ, अपने राइटिंग्स में हो या फिर अपने स्पीच में हो या फिर आप कहीं बात कर रहे हैं Constitution पे, तो ये जो बैर एक्ट का लैंग्वेज है ना, अगर ये आप यूज़ करते हैं तो इसमें क्या आपका लैंग्वेज में एक अलग सा ही लॉ का फ्लेवर आता है। तो मैं ये सबको बोलता ही हूँ कि आप जो भी बुक पढ़े Indian Constitution से रिलेटेड या फिर Indian Polity के बुक्स जो भी पढ़े, तो आपको बैर एक्ट इसके साथ पढ़ना है। बैर एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको देखना, बैर एक्ट आप जब पढ़ोगे ना तो आपको अलग ही लेवल का एक नॉलेज मिलता है, तो इसलिए आप बैर एक्ट ज़रूर पढ़ें। तो इससे एक एडवांस लेवल में अगर आप और थोड़े से डेप्थ में स्टडी करना चाहते हैं Indian Constitution के ऊपर, तो देखिए आपको ये डी डी बासु का बुक पढ़ना पड़ेगा आपको। ये बुक मैं पढ़ता हूँ, ये बुक ये ये बुक मैं पढ़ता हूँ, ये बुक मुझे बहुत पसंद आता है। इसमें जो थोड़ा एडवांस लेवल में लिखा हुआ है, बट अगर आप बेसिक जानते हैं तो आप इस बुक को पढ़ सकते हैं। इसमें क्या आपको एक अलग ही विजन मिलेगा, आपको कॉन्स्टिट्यूशन को लेके अलग ही लेवल का आपको थॉट्स आएगा। मतलब आप समझ पाओगे कि ये जो राइटर्स हैं किस किस लेवल में किस किस तरह से सोचते हैं कॉन्स्टिट्यूशन को। तो इसमें कॉन्स्टिट्यूशन में आपको सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट है वो भी बहुत अच्छी तरह से दिया गया है इस बुक में। तो तो इस बुक में जो सुप्रीम कोर्ट का केस है, हाई कोर्ट का केसेस है, वो भी बहुत अच्छी तरह से दिया गया है, इसमें एलाबोरेटली दिया गया है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट लगता है मुझे। इसके बाद और एक बुक आता है जिसका नाम है Indian constitution by M P Jain. तो देखिए ये भी जो बुक है ये भी बहुत अच्छा बुक है, ये बहुत ही ज़्यादा मोटा सा बुक है, बट ये ये भी बहुत अच्छा आता है कि अगर आप एलाबोरेटली पढ़ना चाहते हैं Indian Constitution के बारे में या फिर Indian Polity में जितने भी टॉपिक्स आते हैं वो सारे टॉपिक्स उस बुक में कवर है, तो आप उस बुक को भी पढ़ सकते हैं। बहुत ही अच्छा बुक है, मैं भी उसे बहुत बार पढ़ चुका हूँ। तो ये सारे बुक्स को अगर आप मैचअप करके एक साथ ही पढ़ते हैं ना, तो आपको एक अलग लेवल का अंडरस्टैंडिंग होगा कोई भी टॉपिक को लेके। आप एक अलग ही लेवल का आप राइटिंग्स भी कर पाओगे। आपका राइटिंग जो होगा वो बहुत ही अलग होगा दूसरे दूसरे स्टूडेंट्स से। तो मैं तो यही बोलता हूँ कि ये सारे बुक्स को आप कंपेयर करके एक साथ पढ़ें, आपको बहुत ही डेप्थ में अंडरस्टैंडिंग होने वाला है। तो चलिए, ये जो बुक्स मैंने बताया ये मैं फॉलो करता हूँ, मैं अभी भी पढ़ता हूँ इस बुक को। मैं एलएलबी में भी पढ़ा था इस बुक को, मैं कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स के लिए भी इस बुक को मैं इसी बुक्स के ऊपर ही मैं Indian Polity या इंडियन कॉन्स्टिट्यूशंस का जितने भी क्वेश्चन है सभी को मैं कवर करने का ट्राई करते रहता हूँ। तो ये बहुत ही अच्छा बुक है। मुझे मुझे ये सब बुक पढ़ने के बाद मतलब Indian Constitution के ऊपर कोई भी ऐसा क्वेश्चंस नज़र नहीं आता जिसका आंसर मुझे इन बुक्स में ना मिला हो। तो मैं बहुत ही अच्छा फील करता हूँ कि मैं Indian Polity, Indian Constitution से रिलेटेड जो भी क्वेरीज होते हैं मुझे उसका आंसर इस बुक्स में मिल जाता है, इन सारे बुक्स में। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बहुत जल्द नए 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 वीडियोस के साथ और मिलेंगे आपसे। तो see you soon, have a great and wonderful time.